नमस्कार दोस्तों, पिछले वीडियो में अपन ने तेजाजी महाराज के बारे में पढ़ा था और आज अपन राजस्थान के दूसरे लोक देवता पाबूजी महाराज के बारे में पढ़ेंगे। तो पाबूजी महाराज के बारे में आज पढ़ेंगे। तो सबसे पहले पाबूजी महाराज के जन्म की बात करते हैं कि पाबूजी महाराज का जन्म कब हुआ था। तो पाबूजी महाराज को जन्म हुआ था वो तेरहवीं शताब्दी में हुआ था, तेरहवीं शताब्दी में हुआ था। तो तेरहवीं शताब्दी के लगभग मतलब बारह सौ उनचालीस के आसपास, लगभग बारह सौ उनचालीस के अंदर इनका जन्म हुआ था। कहाँ हुआ था इनका जन्म? इनका जन्म हुआ था कोलू गांव। कोलू गांव है ये, कोलू गांव पड़ा था फलोदी जोधपुर के अंदर। तो तेज पाबूजी का जन्म हुआ था कोलू गांव फलोदी जोधपुर के अंदर हुआ था इनका जन्म। आगे देखते हैं अपन इनके पिताजी का क्या नाम था। तो तेजाजी के जो पिताजी थे तो इनके पिता का नाम था दांदल जी राठौड़। ये तेज पाबूजी राठौड़ परिवार से थे, तो इनके पिताजी का नाम था दांदल जी राठौड़। और इनकी जो माता थी, तो इनकी जो माता का नाम था वो था कमला दे। माता का नाम था कमला दे। आगे देखते हैं इनकी पत्नी का क्या नाम था। तो जो पाबूजी महाराज थे इनकी पत्नी का जो नाम था वो था फूलमदे। फूलमदे या इनको सुप्यार दे सोड़ी भी कहते थे। तो जो पाबूजी थे ये पंच पीरों में शामिल थे, पंच पीरों में शामिल। तो पांच जो पीर थे या पांच जो प्रमुख लोक देवता थे, पांच पीर थे, उनमें शामिल थे। अब देखते हैं पांच पीरों में जो कौन कौन से लोक देवता थे वो शामिल थे। तो पंच पीरों में सबसे पहला प्रमुख जो नाम आता है वो आता था गोगा जी। एक आता है अपने पाबूजी महाराज पाबूजी, एक अपने आता है रामदेव जी, एक आता है हड़बू जी, और एक नाम आता है वो आता है मेहा जी मांगलिया। मेहा जी मांगलिया। तो क्वेश्चन आता है राजस्थान के पंच पीरों में कौन शामिल हैं, कौन से हैं, कौन से नहीं हैं। तो आपको ये पांचों लोक देवताओं के नाम याद रखने हैं, गोगा जी, पाबू जी, रामदेव जी, हड़बू जी, मेहा जी, मांगलिया। तो ये हैं राजस्थान के पंच पीर। फिर आगे देखेंगे कि पाबूजी महाराज को लक्ष्मण का अवतार मानते हैं। किसका अवतार मानते हैं? लक्ष्मण का अवतार मानते हैं।
पाबूजी महाराज क्वेश्चन आता है कौन से लोक देवता को लक्ष्मण का अवतार मानते हैं, तो पाबूजी महाराज को। और जो सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट बात है कि ऊँटों के जो लोक देवता हैं, ऊँटों के लोक देवता वो हैं पाबूजी महाराज। राजस्थान में ऊँट लाने का श्रेय पाबूजी महाराज को दिया जाता है। यही पहले लोक देवता थे जो राजस्थान में ऊँट लेकर आए आए थे। तो आजकल या अभी जहाँ भी ऊँट ऊँटों के बीमार होने पर जिस लोक देवता की पूजा की जाती है वो है पाबूजी महाराज। इसके बाद में जो इनका प्रतीक है, पाबूजी महाराज का जो प्रतीक है वो है बाला लिए अश्वारोही है। बाला लिए अश्वारोही मतलब जिसमें पाबूजी महाराज घोड़े पर बैठे हुए हैं और इनके हाथ में, एक हाथ में भाला है, तो इनका जो प्रतीक है वो है बाला लिए अश्वर अश्वारोही। फिर इसके बाद में इन, इनकी जो घोड़ी पर बैठे थे, ये घोड़ी पर बैठे थे, तो इनकी घोड़ी का जो नाम था वो था, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि पाबूजी महाराज की घोड़ी का क्या नाम था, केसर काल में। तो ये जो घोड़ी थी ये इन्होंने देवली देवल चारणी के पास से ली थी, उधार लेके गए थे। और जब ये अपनी शादी के फेरे ले रहे थे तब इनको अपने जीजाजी खींची के बारे में, देवनराज खींची के बारे में पता चला कि वो देवल चारणी की गायों को ले गए हैं। तब तब पाबूजी महाराज बीच फेरों में से उठकर देवल चारणी की गायों को बचाने के लिए निकल पड़े थे। तो वो पूरी स्टोरी लंबी चौड़ी बात है, वो अपना इतनी बातें नहीं करेंगे। तो इनकी घोड़ी का जो नाम था वो था केसर काल में। फिर आता है इनको गायों को, गायों व नागों के देवता मानता है, गायों व नागों के देवता, क्योंकि इन्होंने गा, नागों के देवता गायों की रक्षा के लिए अपने प्राण त्याग दिए थे, तो इनको गायों व नागों के देवता कहा जाता है। पंच पीरों में ये शामिल है, ये बात मैंने आपको पहले बताई थी। फिर इसके बाद में देखते हैं कि इनका मेला भरता है, तो इनका जो मेला भरता है वो इनका जो मेला कहाँ भरता है, इनका मेला भरता है एक तो दो बार भरता है इनका मेला, माघ और भाद्रपद में शुक्ल दशमी को। एक तो मार्ग माघ, एक व भाद्रपद, भाद्रपद की शुक्ल दशमी को, शुक्ल दशमी को जोधपुर के अंदर, फलोदी जोधपुर में इनका मेला भरता है। और जो गाँव इनके ये प्लेग के रक्षक देवता माने जाते हैं, ये पाबूजी महाराज को प्लेग के रक्षक देवता। तो क्वेश्चन आता है तो ध्यान रखें आप, प्लेग के रक्षक देवता कौन थे, पाबूजी महाराज थे। और पाबूजी महाराज की फड़ का भी वाचन किया जाता है। हाँ, तो कभी कभी क्वेश्चन आता है कि पाबूजी महाराज की जो फड़ बांचते हैं, फड़ वाचन के समय जो यंत्र काम में लेते हैं फड़ वाचन के समय, तो वो यंत्र होता है उसको बोलते हैं माठे। रावणता माठे, तो ये माठे काम में लेते हैं इनके फड़ वाचन के समय। तो ये सारी बातें थी पाबूजी महाराज के बारे में। नेक्स्ट वीडियो में अपन गोगा जी चौहान के बारे में पढ़ेंगे। तो वीडियो कैसा लगा आपको लाइक और सब्सक्राइब करते रहें। धन्यवाद।